पिछली क्लास में Exercise 4A के क्वेश्चन नंबर 4 तक कंप्लीट हो चुके हैं। आज की क्लास में क्वेश्चन नंबर 5 से स्टार्ट करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर 5 है, which number is smaller in each of the following pairs. जो पेयर्स दिए हुए हैं इनमें कौन सा नंबर छोटा है, स्मॉलर है, स्मॉलर कौन है, लेस कौन सा नंबर है उन दोनों में से, तो कंपेयर करना है। देखिए कंपेयर के लिए जैसे बताया गया आपको किस तरह से कि अगर हमारा पॉजिटिव Integer है तो positive integer is greater than negative integer, positive integer is greater than negative integer. कि अगर एक पॉजिटिव है और एक निगेटिव है तो उसमें पॉजिटिव हमेशा बड़ा होता है नंबर, निगेटिव कितना भी बड़ी वैल्यू लिखी हो लेकिन वो छोटा होता नंबर। तो पॉजिटिव जो Integer होता है वो हमेशा निगेटिव Integer से बड़ा होता है। दूसरा कंपेयर करते हैं अगर जीरो के मामले में कि जो जीरो है आपका, zero is greater than negative number, zero हमेशा निगेटिव Integer से बड़ा होता है और zero is less than positive integers. अगर पॉजिटिव Integer कोई दिया तो उससे जीरो छोटा होता है। इसका मतलब पॉजिटिव Integer जीरो से बड़ा होता है। ऐसे तो कहेंगे उल्टे में कि पॉजिटिव Integer जो होता है वो जीरो से बड़ा होता है और जो माइनस Integer जो होता है वो जीरो से छोटा होता है। अगर सपोज करिए कि दोनों प्लस प्लस के नंबर हैं, प्लस और प्लस के नंबर हैं, तो अगर प्लस प्लस के Integer हैं, पॉजिटिव Integer है, तो जो बड़ी वैल्यू वाला होगा, प्लस में जिसकी वैल्यू बड़ी होगी वो बड़ा होगा। सपोज करिए यहाँ पर प्लस का सेवन है और यहाँ पर प्लस का एट है, तो कौन से इसमें बड़ा होगा? प्लस का एट बड़ा होगा। जो छोटी वैल्यू लिखी है वो छोटा होगा। तो plus seven is less than plus eight, माने प्लस एट बड़ा है और प्लस सेवन छोटा है। अगर दोनों निगेटिव Integers हैं, निगेटिव Integers हैं, तो निगेटिव Integers को अगर हम कंपेयर करते हैं तो उसमें जो बड़ी वैल्यू लिखी होती है वो छोटा होता है और जो छोटी वैल्यू लिखी होती है वो बड़ा होता है। सपोज करिए दोनों निगेटिव Integer, सपोज करिए minus seven and minus eight है, जैसे सपोज करिए ऐसे, तो इसमें जो माइनस माइनस के दोनों नंबर से इनको कंपेयर करना है, तो जो कि जो माइनस में छोटी वैल्यू होगी लिखी है वो बड़ी वैल्यू होगी। वो क्या होती है? बड़ी वैल्यू होती है। किससे? माइनस एट से बड़ी होगी, तो minus seven is greater than minus eight हो जाएगा। अब देखिए इसका फर्स्ट पार्ट है सिक्स कॉमा माइनस सेवन, तो 6 आपका प्लस का है, प्लस Integer है, पॉजिटिव Integer, और ये निगेटिव Integer है। तो positive integer is always greater than negative integer. तो this will be equal to, अगर कंपेयर करते हैं तो 6 is greater than minus seven. 6 जो होगा, क्योंकि 6 पॉजिटिव, पॉजिटिव Integer है, माइनस सेवन निगेटिव Integer है, तो positive integer is always greater than negative integer. So answer will be, क्या आपको राइट करना आंसर में, विच नंबर इज स्मॉलर। तो स्मॉलर कौन सा नंबर हो गया इन दोनों में, तो जो स्मॉलर हो गया, तो जो ये निशान लगता है आपका, जो साइन बनता है इस तरह का, तो इसमें इस तरफ जो लिखा जाता है जहां पर उसका मुंह बंद होता है, तो जो बंद मुंह है इधर स्मॉलर होता है, और जिधर ये खुला हुआ मुंह होता है वो ग्रेटर होती है वैल्यू, वो ग्रेटर या लार्जर होती है। तो इसका मतलब कौन स्मॉलर है, तो जिधर मुंह बंद है, कौन सा, माइनस सेवन, तो minus seven is smaller. Now second part, zero comma minus one, तो कंपेयर, कंपेयर दिस पेयर, इस पेयर को हम कंपेयर करें तो जीरो और नेगेटिव Integer है, तो जीरो और नेगेटिव Integer, तो zero is greater than negative integer. तो इसको अगर हम कंपेयर किया तो क्या हो जाएगा, zero is greater than negative, negative में क्या है, माइनस वन है, ग्रेटर हो गया। तो इसमें कौन सा स्मॉलर कौन सा हो गया, तो माइनस वन इज स्मॉलर, क्योंकि माइनस वन स्मॉलर है ना, तो answer is minus one is smaller. Now third part, minus thirteen and minus twenty seven, इसमें माइनस माइनस नंबर को कंपेयर किया गया तो देखिए माइनस माइनस नंबर में क्या है कि जो माइनस में छोटी वैल्यू लिखी हुई है वो ग्रेटर होती है। इसका मतलब माइनस थर्टीन, तो ये छोटी वैल्यू ये लिखी है माइनस थर्टीन, और ये ट्वेंटी सेवन बड़ी वैल्यू लिखी है तो माइनस में है तो दोनों, तो जो छोटी वैल्यू लिखी है वो ग्रेटर होती है। तो क्या हो जाएगा, this will be minus thirteen is greater than minus twenty seven, तो विच इज स्मॉलर, तो माइनस ट्वेंटी सेवन इज स्मॉलर, तो answer is minus twenty seven is smaller. Fourth part, compare minus twenty six and seventeen, तो minus twenty six is negative integer and seventeen is positive integer, तो which is greater, positive integer is greater and negative integer is smaller. तो कंपेयर करेंगे यहाँ पर तो क्या हो जाएगा, माइनस ट्वेंटी सिक्स है और सेवनटीन है, तो माइनस ट्वेंटी सिक्स क्या है, स्मॉलर है, किससे, सेवनटीन से, इससे स्मॉलर है। तो स्मॉलर नंबर आपको राइट करना है, तो स्मॉलर नंबर क्या हो जाएगा, माइनस ट्वेंटी सिक्स, तो answer is minus twenty six is smaller.
Now fifth part minus three hundred seventeen comma minus six hundred three, दोनों माइनस के नंबर्स हैं तो कंपेयर करेंगे। तो जो माइनस के निगेटिव Integers हैं तो निगेटिव Integer में जो छोटी वैल्यू लिखी हुई है वो ग्रेटर होगी। तो छोटी वैल्यू कौन सी लिखी है, 317, तो ये ग्रेटर होगी इससे माइनस सिक्स हंड्रेड थ्री से। तो कंपेयर करेंगे तो minus three hundred seventeen is greater than minus six hundred three, तो which is smaller, minus six hundred three is smaller. तो answer is minus six hundred three is smaller. Now six part minus seven hundred seventy seven comma seven, इन दोनों में तो निगेटिव Integer है और ये पॉजिटिव Integer है, तो positive integer is always greater than negative integer, तो ये ग्रेटर होगा। तो minus seven hundred seventy seventy seven ये निगेटिव Integer है तो ये स्मॉलर होगा उससे, तो क्या हो जाएगा minus seven hundred seventy seven is smaller than seven, seven से स्मॉलर है तो स्मॉलर कौन है, minus seven hundred seventy seven, तो answer is minus seven hundred seventy seven is smaller. Question number six, write all integers between zero and six. तो ऑल Integers, सभी Integers राइट करने हैं बिटवीन किसके, जीरो एंड सिक्स के बिटवीन Integers राइट करने हैं। कौन कौन से होंगे, जीरो और सिक्स के बिटवीन। तो देखिए जो नंबर लाइन होती है आपकी, नंबर लाइन में आपका क्या होता है, इस तरह से राइट करते हैं ना कि जीरो आपने राइट किया और इधर पॉजिटिव हो गए one two three four, right side इसके पॉजिटिव हो जाएंगे फोर फाइव, ऐसे बढ़ते चले जाएंगे। और लेफ्ट साइड में निगेटिव हो गए minus one minus two minus three minus four minus five, इस तरह से लेफ्ट साइड में बढ़ते चले जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर जीरो एंड सिक्स के बिटवीन, तो जीरो और सिक्स, सिक्स मान लो सपोज करिए यहाँ पर आ गया, तो जीरो और सिक्स के बिटवीन, इन दोनों के बिटवीन नंबर आपको राइट करना है, जीरो और सिक्स के बिटवीन कौन कौन से Integers हो जाएंगे वो आपको राइट करने हैं। तो जीरो और सिक्स, जीरो और सिक्स आपको इंक्लूड नहीं करना उसमें, उसके बिटवीन, उसके बीच में कौन कौन से नंबर है, तो उसके बीच में देखिए जीरो और सिक्स के बीच में one two three four five, तो ये आपके हो गए, इक्वल हो जाएगा वन, माने जीरो के आफ्टर कौन सा आ गया, वन आ गया, फिर टू, इसके बाद थ्री, देन फोर फाइव, और इसके बाद में सिक्स आता है। क्या आता है, सिक्स आता है। सिक्स नहीं राइट करना, इन दोनों के बिटवीन नंबर्स कौन से हो जाएंगे, Integers हो जाएंगे, तो one two three four five, ये आपका आंसर हो गया। नेक्स्ट है सेकंड पार्ट है माइनस फाइव एंड जीरो, इसके बिटवीन देखना है माइनस फाइव एंड जीरो। तो देखिए माइनस फाइव कहां पर है, अब इसमें देख लें अगर आप, माइनस फाइव, माइनस फाइव कहाँ पर है, ये आपका है, और जीरो कहाँ पर है, ये है। इसके बिटवीन नंबर्स कौन से होंगे, कौन से Integers होंगे बिटवीन? तो देखिए माइनस फाइव से इधर काउंट करें, minus four, minus three, minus two, minus one, then zero. Zero भी नहीं होगा। कौन कौन से छोड़ देंगे इसमें, माइनस फाइव छोड़ेंगे और जीरो छोड़ेंगे, तो कौन कौन सा हो गया, minus four, minus three, minus two, minus one, ये फोर हो गए। इधर ये छोटे हैं, छोटे से हम बड़े की ओर चल रहे हैं, तो आपके जीरो कहां तक पहुंचा, इधर की ओर पहुंच रहा है। तो minus four, minus three, minus two, minus one, तो ये क्या हो जाएंगे नंबर, तो ये जो नंबर्स हैं माइनस फाइव एंड जीरो के बिटवीन नंबर्स, तो माइनस फाइव, माइनस फाइव आपका लेफ्ट में है, जीरो आपका कहां पर है, राइट में है, माइनस फाइव लेफ्ट में है, जीरो ये है, तो इसके बिटवीन नंबर, तो उसके बिटवीन नंबर क्या आएगा, माइनस फाइव से जो वैल्यूज है वो कम होती जाएंगी, कम हो होती जाएंगी, जब राइट की ओर बढ़ते जाएंगे कम वैल्यूज होती जाएंगी माइनस वाली वैल्यू, क्योंकि माइनस वाली वैल्यू जब कम होगी तो वो बड़ी वैल्यू होगी उससे, क्योंकि उससे बड़ी वैल्यू आनी चाहिए। तो माइनस फाइव के राइट साइड चल रहे हैं तो क्या हो जाएगा, माइनस फोर, फिर माइनस थ्री, फिर माइनस टू, माइनस वन, और इसके बाद जीरो आता है। तो माइनस फाइव और जीरो के बिटवीन ये Integers हो गए। तो it is the answer. Third part है माइनस थ्री एंड थ्री, कौन कौन है, माइनस थ्री एंड थ्री। तो अब देखिए माइनस थ्री कहां पर है उसको देख लें, माइनस थ्री आपका कहां पर होगा, ये, और थ्री कहां पर है, ये, इसके बिटवीन। तो कहां से स्टार्ट कर रहे हैं हम, निगेटिव Integer से स्टार्ट कर रहे हैं। तो माइनस थ्री के बाद माने किधर की ओर जा रहा है ये, माइनस थ्री से थ्री के बीच में, तो ये लेफ्ट से राइट की ओर जा रहा है। तो माइनस थ्री को छोड़ देंगे, थ्री को छोड़ देंगे, इनके बिटवीन नंबर देख लें, तो minus two, minus one, zero, one, two, कौन से बिटवीन नंबर्स हो गए? तो यहाँ पर देखें तो माइनस थ्री के राइट साइड, क्योंकि थ्री की ओर जाना है ना, तो क्या हो जाएगा minus two, minus one, then zero, one, two, it is the answer. Fourth part minus seven and minus five, कौन कौन सा है, minus seven and minus five. अगर अब इसको हम देख लें माइनस सेवन, तो माइनस सेवन कहां पर आएगा, और इधर चलते हैं हम लेफ्ट साइड में, तो ये हो गया माइनस सिक्स और ये हो गया माइनस सेवन, कौन सा हो गया माइनस सेवन, माइनस सेवन हो गया आपका, minus six and minus seven.
और इधर और अपना नंबर लाइन रहेगी आपकी। तो देखिए minus seven and minus five, minus seven कहां पर है, ये है, माइनस फाइव कहां पर है, ये है। इसके बिटवीन, इसके बिटवीन कौन सा Integer होगा, तो माइनस सेवन और माइनस सिक्स के बिटवीन कौन, माइनस सेवन और माइनस फाइव के बिटवीन कौन सा हो जाएगा, माइनस सिक्स हो जाएगा। क्या हो जाएगा, माइनस सिक्स, तो इक्वल टू हो जाएगा minus six. It is the answer. Exercise fourth A के क्वेश्चन नंबर सिक्स तक कंप्लीट हो चुके हैं। नेक्स्ट क्लास में क्वेश्चन नंबर सेवन से स्टार्ट करेंगे।